गुद मॉर्निंग स्टुडेंट्स, हाउ आर यू? आई होप यो ओल आर फाइन और सेफ अट होम स्टुडेंट्स, असी लास्ट लेक्षे विच डिवनिटी दे दस गुरु साहबान दे नाम, चार साहब साध्या दे नाम ते पांजग कार पड़े सी आई होप तुसी सबने अपनी फियर कॉपी दे लिखलिया होवेगा आज असी पहले पात्षाई शीरी गुरु नानक देवजी दे प्रशन उत्तर पड़ांगे तुसी एहे अच्छी तरह सुनना है तो इसनों याद करके अपनी डिवनिटी दी फियर नौट बुक दे नौट डाउन करना है ओके स्टुडेंट्स, सो शुरू कर दे हाँ पहला प्रशन है, सिक्त रमदी नी किसने रखी सी? गुरु नानक देव जी ने गुरु नानक देव जी दी पैंदा नाम लिखो, अंसर है बेबे नानकी जी गुरु नानक देव जी दी पैंदा की नाम सी? बेबे नानकी जी तीज्या प्रशन है, बेबे नानकी जी, गुरु नानक देव जी तो किन्ने साल वड़े सन? अंसर है पांज साल गुरु जी ने किन्नी उमर विच जनेयों पाउन तो इनकार किता सी? अंसर 10 साल दी उमर विच गुरु जी मजियां दे भाग की किन्नी उमर विच बने? अंसर 12 साल दी उमर विच गुरु जी दा व्या किन्ने साल दी उमर विच किस नाल होया? अठारा साल दी उमर विच माता सुलकनी जीनाल किन्ने साल दी उमर विच गुरुजी द व्या होया सी अठारा साल दी उमर विच माता सुलकनी जीनाल होया नेक्स्ट कोश्चन गुरु नानिक देवजी द सोरे दा की नाम सी? अंसर मूल चांद जी अठमा प्रेशन है, मूल चांद जी किथो दे रहन वाले सन? उत्तर बटाले दे नोमा प्रेशन है, गुरू जी दे जिज्चा जीदा की नामसी? इसदा उत्तर है पाई जैराम जी दसमा प्रेशन है, गुरू जी अपने जिज्चा जी कोल किस स्थान दे गए? सुल्तानपूर विखे नेक्स्ट कोश्चन गुरु नानक देव जी कित्थो दे नवाब दे मोद्दी बने सुल्तानपूर दे नेक्स्ट बार्मा प्रेशन है सुल्तानपूर दे नवाब दा की नाम सी नवाब दोलत खा पाई लालो कितो दा रैन वाला सी? इस दा अंसर है एमना बाद दा पाई लालो कितो दा रैन वाला सी? एमना बाद दा नेक्स्ट कोश्चन पाई लालो की काम करदा सी? तरखान दा पाई लालो की काम करदा सी? तरखान दा तर खान दा काम मतलब उन्दा छो लकडी दा काम करता है ओके नेक्स्ट कोशन है एमना बाद दे हाकम दे एल कार दा की नाम सी अंसर है इस दा मलक पागो नेक्स्ट कोशन इस गुरु नानक देव जी नू ब्रह्म पोज दा सद्दा किसने पे जिया सी अंसर मलक पागोने नेक्स्ट कोशन सजजन ठाग कित्थो दा रहन वाला सी तु लंबा पेंड़ दा नेक्स्ट कोशन सजजन ठाग रहिया नू की में लुटिया करदा सी अंसर सजजन ठाग साधुआ फकीरा वाले कपड़े पाउंदा सी ओहो मुसाफरा दी सेवा करदा, चंगा खाननू दिन्दा तिर सोण ले चंगा बिस्त्रविश्वा दिन्दा जोदो मुसाफर सोजान्दा ता ओहो मुसाफरा नू लुट लेन्दा Next question है हरदुआर किस नदी दे कंडे दे है? गंगा नदी दे कंडे दे Next question जोदो गुरु नानक देव जी हर दुवार गए ता उत्थे केडा मेला लग्या होया सी अंसर है विसाखीदा नेक्स्ट क्वेशन हर दुवार विखे लोकी केडे पासे पानी सुट रहे सन चड़ दे पासे वल अगला बाईवा प्रशन है गुरु नानक देव जी ने केडे पासे वल पानी सुट ना शुरू किता इसता उत्तर है लेंदे पासे वल जोदो गुरु नानक देव जी हर दुवार गए ता उत्थे देख्या लोकी पानी सुट रहे सन केडे पासे पानी सुट रहे सी चड़ दे पासे वल ठीक है तो जदो फिर गुरु नानिक देव जी ने देख्या तो उन्हाने केडे पासेवल पानी सुटना शुरू कार दिता लेंदे पासेवल जदो गुरु जी ने लोकान तो पुछिया कि तुसी सारे पानी किदर सुट रहे हो ता लोकान की जवाव दिता अंसर लोकान केहा कि असी ता चड़ देवल मू करके अपने मार चुके वड़ेव डेर्यानू पानी दे रहे हां नेक्स कोशन है जदो लोकान गुरु नानक देव जी तो पुछिया कि तुसी लेंदे पासे पानी क्यों सुट रहे हो ता लोकान ता गुरु जी ने की केहा अंसर गुरु जी ने केहा मेरी खेती तलवंडी विच सुक रही है ओहो इत्थो गेवल साड़े तिनसो मील दी व नेक्स कोशन है गुरु जी ने जदो कंदे तलवंडी वल पानी देन दी गाल कहीं ता लोका ने की केहा इस दा अंसर है लोका ने केहा तो अड़ी खेती तलवंडी विच है इत्थो शुटिया पानी एड़ी दूर किस तरह आपड़ेगा मत्तों लोका ने क्या कि तो नेक्स कोशन है गुरु जी ने चड़ते पासे पानी सुटन वाले लोका नू की समझाया जो दाफिर लोका ने जो कोशन कुछिया ता गुरु जிने अग्याद है उन्हानने कि यी जवाव दित इस दा अंसर है गुरु जी ने लोकान समझाया कि जेकर मेरे द्वारा सुट्टेया पाणी साटे तिन सो मील दी विथते नहीं पोहुंच सकता ता थ्वाड़ा लोकान सुट्टेया पाणी करोडा मिलना ते सूरज तो अग्य कहे जान्दे पित्तक लोकन के में पोहुंच सके नेक्स्ट कोशन है हरद्वार वाली साखीतों सानु की सिख्या मिल दी है इस दा अंसर है इसते तीन पॉइंट्स दित्ते हुए है पहला उड़ा पाग है इस साखीतों सानु यह सिख्या मिल दी है कि सूरज कोई देवता नहीं इस दा एड़ा पाग है सूरज दी पूजा क करन दा कोई लाब नहीं थर्ड मुइंट है सानु केवल अकाल पुरक नू सदा याद करना चाहिदा है मतलब के सानु मेशा अपने जो रब पर मातमा है अकाल पुरक है उसनू सदा याद करना चाहिदा है स्टूडेंट्स नेक्स्ट कोश्चन है इस दा अठाईमा प्रेशन है वैशनो साद दा डेरा किस स्थान ते सी अंसर हर दुआर विखे गंगा दे गंडे नेक्स्ट कोश्चन वैशनो साद पोजन पगाउन तो पहला की करदा सी अंसर वैशनो साद चोंका त्यार करन ली गांदे गोहे दा पोचल लगाउन दा लकडानु तोंदा चोंके दे आले दुआले लकीर खिची दिन दा ता के राक्ष अन दा रासना लै जान नेक्स्ट कोश्चन वैशनो साद अगदी च्वाती लेके किस मगर दोड़या? अंसर पाई मर्दान्य मगर नेक्स्ट कोश्चन वैशनो साद पाई मर्दान्य मगर अगदी च्वाती लेके क्यों दोड़या? अंसर है क्योंके साथ समझदा सी के पाई मर्दाने दा पर छावा चोंके दे पैन नाल चोंका पिट गया है नेक्स्ट कोश्चन है गुरु जी ने किसनो नफरत करन ली केहा ते किसनो नहीं अंसर गुरु जी ने पैड़े कम्मा तो नफरत करने ली किया किसे बंदे तो नहीं इसना मतलब है कि गुरु जी ने किया कि जो पैड़े काम है जो बुरे काम है वो सानु ओना तो नफरत करनी चाहिए मतलब कि सानु कम नहीं करने चाहिए जो आपसे सानु प्यार ना रहना मतलब किसे इंसान तो नुफृत नी करनी चाहिए दी पैड़े कम्मा तो नुफृत करनी चाहिए दी है नेक्स्ट इस्ता लास्ट कोश्टन है कल्युक न ़िपंड़त कित्थो दा रहन वाला सी जगनात पूरीदा कल जुग नामी पंदत कित्थो दा रहन वाला सी जगनाथ पूरीदा सो बच्चियों एह फ़ड़े गुरु नानिक देवजी देवजी दे प्रशन उत्तर एथे कंपलीट हुन देगान तो ये कोशन चंगी तरह सुन के समझ के याद करना है तो अपनी डिवनिटी दी नौट बुक ते साफ सुतरा लिखना है Thank you students, have a nice day, take care